नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर के आई हूँ जो आपके हाथों पैरों के दर्द को दूर करेगा, नसों की कमजोरी को दूर करेगा और आपके शरीर में एनर्जी लेवल को बढ़ाएगा। ये बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय है। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे घरेलू नुस्खे रोज़ लेकर के आती हूँ। तो आपको करना क्या है, आपको पाँच या छः बादाम को और पाँच या छः ही आपको काजू लेने हैं। इनको चार पाँच घंटे के लिए पानी में भिगो देना है, क्योंकि जो हम ये काजू और बादाम को पानी में भिगो करके खाते हैं तो इनकी तासीर ठंडी हो जाती है और ये गर्मियों में हमें बहुत ही ज़्यादा हमारे पेट में भी ठंडक देते हैं और हमें एनर्जी तो देते ही हैं। तो आपको बादाम को के जो ये छिलके हैं ये उतार लेने चाहिए, क्योंकि बादाम के जो छिलके होते हैं वे काफ़ी गर्म होते हैं। तो हमें कभी भी गर्मी के मौसम में बादाम को छिलके सहित कभी नहीं खाना चाहिए। आप हमेशा इसका छिलका उतार के ही इसे यूज करें, क्योंकि बादाम में प्रोटीन, कैल्शियम और विटामिन्स भरपूर मात्रा में होते हैं। हमारे शरीर की कमजोरी को दूर करते हैं, हमारी आँखों की रोशनी को बढ़ाते हैं और हमारे एनर्जी लेवल को बढ़ाते हैं। जैसे हम दिन में पूरा दिन काम करते हैं तो हम थक जाते हैं और थोड़ा सा काम करने के बाद तो जैसे हम लेडीज हुई, थोड़ा सा काम करने के बाद थकान हो जाती है और हमें बहुत ही ज़्यादा चिड़चिड़ापन भी रहता है। किसी किसी को तो कमज़ोरी की वजह से सिर में दर्द रहने लगता है और मन बहुत चिड़चिड़ा हो जाता है। तो आपकी ये सारी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉर्ट आउट हो जाएंगी। बस आपको इस तरह से इस घरेलू नुस्खे को बना करके लेना है। आप दो दिन लेकर के देखिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। आपको एक मुट्ठी मखाने लेने हैं। मखाने भी बहुत ही अच्छे होते हैं, फाइबर से भरपूर होते हैं और ये इसमें कैल्शियम, प्रोटीन अच्छी मात्रा में पाया जाता है, तो हमारी हड्डियों को भी मजबूत बनाते हैं। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें डेली लेनी चाहिए और इनको अगर आप इस तरीके से लेंगे तो आपके शरीर की कमजोरी को भी दूर करेगा, हाथों पैरों के दर्द को भी दूर करेगा और आपकी नसों में जो कमजोरी आई हुई है उसे भी ये दूर करेगा। तो फ्रेंड्स, ये हमने चीज़ें ली हैं, इन्हें ध्यान से ज़रूर देखिएगा। जितनी मात्रा में जो चीज़ें ली हैं इतनी ही मात्रा में आपको लेनी है। तो अब मैंने एक ब्लाइंडर जार ले लिया है और इसमें इनको डाल दिया है। तो ये सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी है, बादाम भी, काजू भी और मखाने भी। अब हम हमें लेना है एक गिलास दूध। तो एक गिलास दूध इसके अंदर हमें डाल देना है और इसे हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है।
तो आप दूध किसी भी तरह का ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल है। तो अब हम इसका ढक्कन लगा करके इसे अच्छे से बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें मीठा करने के लिए आपको चीनी इसमें नहीं डालनी है, ये मैंने ली है मिश्री। तो ये जो मिश्री है इस तरह से आप ले सकते हैं। आपके पास धागे वाली मिश्री हो तो धागे वाली ले सकते हैं, नहीं मेरे पास ये नॉर्मल मिश्री थी, मैंने इसमें मिश्री डाल दी है। तो अब हम इसको ब्लाइंड कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके ये गर्मी के पेट में, जैसे गर्मियों के मौसम में पेट में गर्मी हो जाती है, आपके पेट की गर्मी को भी दूर करेगा और पेट में आपकी ठंडक देगा। जैसे गर्मियों में बहुत ज़्यादा पेट में जलन हो जाती है तो आप इसे सुबह सुबह खाली पेट लेंगे तो आपको इसे काफ़ी राहत मिलेगी। आपका पूरा दिन बहुत ही बेहतरीन जाएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा, आपके शरीर में पूरी एनर्जी रहेगी और आपको बिल्कुल भी थकान नहीं होगी। तो देखिए, ये हमारा घरेलू नुस्खा बनकर के तैयार है फ्रेंड्स। आप सुबह सुबह इसे लीजिएगा और आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। दो दिन आप इसे लेकर के देखिए, आपके सिर के दर्द को दूर करेगा, हाथों पैरों के दर्द को दूर करेगा, शरीर में बिल्कुल भी थकान नहीं होगी, जोड़ों के दर्द को दूर करेगा और आपको बहुत ही अच्छा फील होगा। आंखों की रोशनी को बढ़ाएगा, शरीर की कमजोरी एक हफ्ते में ऐसे निकाल देगा जैसे कभी शरीर में कमजोरी थी ही नहीं। तो फ्रेंड्स, आप इस नुस्खे को ज़रूर लेकर के देखिएगा और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे घरेलू नुस्खे रोज़ लेकर के आती हूँ। अब मिलेंगे अगली नई रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। सबको मेरी नमस्ते। Thanks for watching.